हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। मामी किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ऐसा रेसिपी जो कि बहुत ही टेस्टी रेसिपी। इसे आप शाम के बाद बना के गर्मा गर्म ही खाएँगे, उसके साथ आपको कुछ भी नहीं लगेगा, आप बस इसे ही खा लेंगे गर्मा गर्म। इतना टेस्टी ये है। इसको बनाने में ज़्यादा कुछ सामान नहीं लगेगा, इसमें जो कुछ घर पे है उसी पे हम बनाएँगे, ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा, बस पाँच मिनट में ही बन के तैयार हो जाएगा और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ ले लिया है कुछ पालक जो कि मैंने धो के काट करके इसे रख दिया है। और उसके बाद एक उबाला हुआ आलू और चार पांच लहसुन की कलियाँ और एक छोटा वाला अदरक और ये एक प्याज और ये दो हरी मिर्च। तो बस ये हरी मिर्च को हम काट लेंगे और ये अदरक, प्याज, लहसुन इसको हम कद्दूकस करेंगे और ये आलू को भी हम कद्दूकस कर लेंगे। तो बस ये सबको चलिए कद्दूकस करेंगे और उसके बाद ये जो पालक है उसे हम जार में भर लेंगे ताकि उसका हम एक पेस्ट बनाएंगे जो कि दरदरा सा पेस्ट बनना है और हम इसमें बिल्कुल पानी भी नहीं देंगे। तो बस पालक का ही हम पेस्ट बनाएंगे, तो इसमें बिल्कुल पानी भी नहीं देंगे। तो चलिए दरदरा सा एक पेस्ट बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ मैंने एक दरदरा सा ही पेस्ट बना के रख लिया है। ये देखिए बिल्कुल दरदरा ही है। तो उसके बाद यहाँ देखिए मैं यहाँ सबका कद्दूकस करके रख दिया हूँ, जो कि आलू, लहसुन, अदरक, प्याज ये सबको मैंने कद्दूकस कर लिया है। यहाँ चाहे तो आप काट के भी डाल सकते हैं। और ये हरी मिर्च को मैंने काट के रख दिया है। तो बस ये सब हमारा रेडी हो गया है मसाला। तो चलिए ये जो पालक था इसे एक बाउल में मैंने निकाल लिया है और इसमें हम डालेंगे ये चावल का आटा एक कप, जो मैंने इसे भी रख लिया है। तो इसमें बस हम चावल का आटा ही रखेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन डाल दीजिए या कॉर्नफ्लोर भी आप डाल सकते हैं। तो उसके बाद ये पालक में ये सब आलू ये जो सब हमने कद्दूकस करके रखा था उसे डाल देंगे। उसके बाद डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, हल्दी पाउडर आधा चम्मच और उसके बाद ये जो चावल का आटा था इसे हम डाल देंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं या बेसन में से ही बना लेंगे। उसके बाद ये सबको हम मिक्स कर लेंगे और उसके बाद देखिए मिक्स करने के बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया हूँ क्योंकि इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाए। तो ये डाल के गरम मसाला मैंने उसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो चलिए इसे हम बना लेते हैं। गोल गोल आकार इसका दे देंगे, पहले गोल गोल आकार करके रख लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ सबका गोला बना लिया है।
और उसके बाद तेल गरम करने में लिए रख दिया था तो ये तेल गरम हो चुका है। उसके बाद ये जो गोला था मैंने इसमें हाथ में लेके हाथ में ही कटलेट की तरह मैंने बना लिया है। उसके बाद तेल में फ्राई करेंगे, ज़्यादा तेल भी नहीं लगेगा, बस दो तीन चम्मच की तेल से भी ये बन के तैयार हो जाएगा। तो बस तेल में इसे थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए। मुझे लग रहा है एक साइड हो चुका है तो देखिए ये चिपकता नहीं भी और ये अच्छी तरीके से उलट पलट हो जाता है। तो चलिए उसे अलट पलट कर लेते हैं वो अच्छे तरीके से। तो बस हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक ही इसे हम तलेंगे। तो देखिए नीचे साइड भी अच्छी तरीके से हो गया है, फिर से हम उलट पलट कर देंगे। ये देखिए गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है। तो इसी तरह और एक मिनट पकाने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। तो देखिए ये बन के तैयार हो गया है, मैं इसे निकाल लूँगी। ये देखिए कितनी अच्छा कलर आया है, बहुत ही सुंदर दिख रहा है, बहुत ही टेस्टी भी लग रहा है। तो इसी इसी तरह आप इस तरह से बनाए और गर्मा गर्म ही खाएँ तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। उसके बाद जो को बोला था उसका हम सब कटलेट बना लेंगे। तो ये हो गया है, इसे भी हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए बनके तैयार हो गया है पालक का कटलेट, बहुत ही टेस्टी, कम सामान में कम तेल में बन के रेडी हो गया है। देखिए मैं यहाँ आपको आवाज़ सुना रही हूँ, कितना कुरकुरा ऊपर से कितना कुरकुरे की आवाज़ आ रहा है, आप तो सुन पा रहे होंगे। तो ऊपर से कितना कुरकुरा और अंदर बहुत ही सॉफ्ट और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट है। सच में आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर अभी तक आप मेरे चैनल का सब्सक्राइब नहीं किए हैं, अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का दबा के अल कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपके पास पहले पहुँचे। और लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिए। और यहाँ देखिए मैंने इसे तोड़ के भी आपको दिखा रही हूँ, कितना नरम अंदर से सॉफ्ट भी लग रहा है और बाहर से कुरकुरा है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके बताइए। तो चलिए अभी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तभी तक के लिए थैंक यू.